प्रश्न सोलह, आगे की कतार में अधिकाधिक सैनिकों को रखकर ग्यारह हजार पचास सैनिकों से एक वर्गाकार व्यूह की रचना की गई। वर्गाकार में सजाने पर कुल पच्चीस सैनिक बचे रह गए। आगे की कतार में सैनिकों की संख्या कितनी है? तो प्रश्न सोलह तो कह रहा है कि आगे की कतार में सैनिकों की संख्या कितने हैं, तो लिखेंगे माना कि माना आगे की कतार में माना आगे की कतार में सैनिकों की संख्या, तो माना आगे की कतार में सैनिक कितना है, एक्स है। इसको हम एक्स मान लेंगे कि आगे की कतार में जो सैनिक है वो एक्स है, ठीक है। अब लिखेंगे प्रश्न से, प्रश्न से तो प्रश्न से क्या कह रहा है कि वर्गाकार व्यूह की रचना की गई है, वर्गाकार में सजाने में कुल पच्चीस सैनिक बचे रह गए। तो वर्ग में हम जानते हैं कि चारों भुजा बराबर होता है, वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा गुना भुजा, यानी तो x गुना x बराबर लिख देंगे ग्यारह हजार पचास माइनस पच्चीस, क्योंकि पच्चीस सैनिक क्या होता है बचे रह जाता है, यानी बच बच जाता है, ठीक है। तो चक्र ये वर्गाकार व्यूह की रचना की गई जिसमें तो ग्यारह हजार पचास सैनिकों से एक वर्गाकार व्यूह की रचना की गई। वर्गाकार में सजाने पर कुल पच्चीस सैनिक बचे रह बचे रह गए। तो माइनस पच्चीस कर देंगे और एक्स गुना एक्स करेंगे, क्योंकि वर्ग आकार है इसीलिए एक्स गुना एक्स करेंगे। तो एक्स गुना एक्स क्या होता है, एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा पच्चीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा ग्यारह हजार पच्चीस, पच्चीस घटाने पे ग्यारह हजार पच्चीस हो जाएगा। तो एक्स बराबर अंडर रूट ग्यारह हजार पच्चीस। तो इसका मतलब हुआ कि ग्यारह हजार पच्चीस का वर्गमूल निकालना होगा, ठीक है। यानी ग्यारह हजार पचास में पच्चीस घटा करके जो ग्यारह हजार पच्चीस आएगा उसका वर्गमूल निकालेंगे। तो ग्यारह हजार पच्चीस का वर्गमूल तो देखिए भाग विधि से निकाल लेते हैं। तो भाग विधि से वर्गमूल निकालने के लिए दाईं ओर से दो दो अंक का जोड़ा लगाना होगा इस तरह से। तो एक बच गया तो एक गुना एक एक होता है, तो यहाँ पे एक लिखेंगे, एक में से एक गया शून्य, यहाँ पे एक लिखेंगे।
अब दस उतारेंगे यहाँ पे और यहाँ पे जोड़ देंगे दो, एक एक दो हो जाएगा। तो यहाँ पे कोई भी अंक रखेंगे तो उससे तो लगेगा नहीं क्योंकि दस है, अगर एक रखे तो इक्कीस गुना एक इक्कीस, तो ये दस छोटा हो जाएगा, इसीलिए पच्चीस को उतारेंगे यहाँ पे। तो दो अंक और उतारने के लिए उतारने पर यहाँ शून्य देंगे और यहाँ भी शून्य देंगे। अब देखिए यहाँ पे जो अंक रखेंगे उसी से गुना करना है, तो पाँच रखेंगे, देखिए पच पचे पच्चीस, तो पाँच रखेंगे तो पच पचे पच्चीस शून्य है, तो देखिए पच पचे पच्चीस हाथ में रहा दो, तो शून्य गुना पाँच शून्य हुआ, शून्य दो दो, यहाँ पे पच्चीस हो गया। अब पाँच दूना दस, तो ये पूरा पूरी लग जाएगा पाँच रखने पे, तो यहाँ पे पाँच लिख देंगे और यहाँ पे जोड़ देंगे, तो कितना आ गया वर्गमूल एक सौ पाँच, यानी ग्यारह हज़ार पच्चीस का वर्गमूल हो गया एक सौ पाँच। तो x बराबर एक सौ पाँच आ गया। तो हम क्या माने थे x, तो आगे की कतार में सैनिक की संख्या को हम x माने थे, तो लिखेंगे अतः आगे की कतार में आगे की कतार में सैनिकों की संख्या सैनिकों की संख्या बराबर एक सौ पाँच। तो आगे की कतार में सैनिकों की संख्या कितना है, एक सौ पाँच है। तो सीधा सा इसको समझना है कि पच्चीस घटा करके जो आएगा उसको वर्गमूल निकाल देना है, ठीक है। ग्यारह हज़ार पचास में पच्चीस घटा करके वर्गमूल निकाल देना है। प्रश्न सत्रह, निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक में न्यूनतम संख्या क्या घटाई जाए कि एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो जाए। इस प्रकार प्राप्त पूर्ण वर्ग संख्याओं का वर्गमूल भी ज्ञात कीजिए। प्रश्न सत्रह, पहला चार सौ दो, तो चार सौ दो में क्या घटाया जाए कि यह पूर्ण वर्ग संख्या हो जाए, और फिर पूर्ण वर्ग संख्या का वर्गमूल भी ज्ञात करना है, ठीक है। तो प्रश्न सत्रह का पहला तो देखिए इसको हम भाग विधि से पहले वर्गमूल निकालेंगे, तो दो दो अंक का जोड़ा लगाएंगे दाईं ओर से, तो चार हो गया, तो दो दूना चार, तो चार लिखेंगे, चार में से चार गया शून्य। अब यहाँ पे जोड़ देंगे, अब शून्य दो उतारेंगे यहाँ पे, शून्य दो, तो नहीं लग रहा है, ठीक है। तो देखिए शून्य दो, यहाँ पे अगर कोई भी अंक रखेंगे तो नहीं लगेगा, तो यहाँ पे शून्य देंगे, ठीक है, और यहाँ भी शून्य देंगे। अब शेष कितना बच गया, दो, दो शेष है। अगर 402 में से दो घटा दें, देखिए दो जो यहाँ पे बचा है शेष हुआ, तो 402 में से दो घटा दें, 402 माइनस शून्य दो, यानी दो घटा दे तो कितना आ जाएगा 400, जो कि पूर्ण वर्गमूल है किसका, तो 400 का वर्गमूल क्या है 20। देखिए 20 गुना 20 400 होता है, 400 पूर्ण वर्ग संख्या हुआ। 402 में से दो घटा दिए, ये शेष दो बच गया क्योंकि दो यहाँ पे बचा हुआ है इसका शेष, तो अगर दो घटा दे तो 400 क्या है पूर्ण वर्ग संख्या है किसका, किसका वर्ग है तो 20 का, यानी 400 का वर्गमूल क्या होगा 20, तो इसका उत्तर हो जाएगा। तो उत्तर में हम लिखेंगे, उत्तर हो जाएगा दो कॉमा बीस। यानी प्रश्न में कह रहा था कि न्यू प्रत्येक में न्यूनतम संख्या क्या घटाया जाए, यानी 402 में से क्या घटाया जाए, तो दो घटाएंगे तो पूर्ण वर्ग संख्या हो जाएगा, यानी एक तो उत्तर हो गया दो, क्योंकि दो घटाया जाएगा तो पूर्ण वर्ग संख्या हो जाएगा, और जो पूर्ण वर्ग संख्या हुआ है 400 उसका वर्गमूल क्या हो जाएगा 20, तो दो और 20 इसका उत्तर होगा, ठीक है। तो देखिए जो यहाँ पे आएगा उसको घटा देंगे, जो यहाँ पे आएगा उसको घटा देंगे, ठीक है, फिर जो आएगा वो पूर्ण वर्ग संख्या होगा, फिर उसका वर्गमूल निकाल लेंगे। तो हम तो जानते हैं कि 400 का वर्गमूल 20 होता है, इसीलिए वर्गमूल निकालने का जरूरत नहीं है यहाँ पे। तो 400 का पता ही है कि 20 होता है, तो बस इसका उत्तर लिख देंगे दो कॉमा बीस, यानी दो घटाया जाए और जो संख्या आएगा, जो पूर्ण वर्ग संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा 20। अब देखिए दूसरा, तो इसी तरह सब हल करेंगे। एक हज़ार नौ सौ नवासी, तो इसका भी वर्गमूल निकाल लेते हैं। तो दाईं ओर से दो दो अंक का जोड़ा लगा लेंगे। उन्नीस, चार चौक सोलह, चार बार में लगेगा, पच पचे पच्चीस होता है, ज़्यादा हो जाएगा इसलिए चार बार में। चार चौक सोलह, नौ में से छः गया तीन, चार चार आठ, यहाँ पे आठ लिखेंगे। अब आठ नौ को उतारेंगे यहाँ पे, आठ नौ को उतारेंगे, नवासी को उतार देंगे। ठीक है, अब यहाँ पे जो अंक रखना है उसी से गुना करना है। तो देखिए कितना रखेंगे यहाँ पे, मान लीजिए हम चार रख के देखते हैं, तो चार चौक सोलह, आठ चौक बत्तीस, एक तैंतीस, पाँच रख के देखते हैं, आठ पाँच पच्चीस पच्चीस, आठ पच्चीस चालीस, दो बयालीस, ये ज़्यादा हो जा रहा है इसलिए चार रखेंगे। चार चौरासी चौक चार रखेंगे, चार से ही गुना करेंगे, चार चौक सोलह, आठ चौक बत्तीस, एक तैंतीस, नौ में से छः गया तीन, आठ में से तीन गया पाँच, चौरासी चार कितना हो जाएगा अट्ठासी। अब देखिए इसका जो उत्तर होगा वो तिरपन घटाया जाएगा, तिरपन घटाया जाएगा। तो देखिए उन्नीस सौ नवासी में से तिरपन घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, नौ में से तीन गया छः, आठ में से पाँच गया तीन, यानी उन्नीस सौ छत्तीस। तो उन्नीस सौ छत्तीस पूर्ण वर्ग संख्या है, तो किसका वर्ग है, तो चौवालीस का। देखिए जैसे यहाँ पे चार सौ दो में से दो घटाए थे, तो चार सौ दो में से दो घटाने पर चार सौ आया था, तो चार सौ किसका वर्ग है, बीस का। देखिए चार सौ का वर्गमूल बीस है, यहाँ पे जो आएगा वो घट घट के जो आएगा उसका वर्गमूल होगा। तो देखिए बीस किसका वर्गमूल है, चार सौ का। ठीक है, तो इसका दो और बीस उत्तर दिए थे। उसी तरह यहाँ पे उन्नीस सौ नवासी में से तिरपन घटाने में कितना हो गया, नौ में से तीन गया छः, आठ में से पाँच गया तीन, यानी उन्नीस सौ छत्तीस, एक हज़ार नौ सौ छत्तीस। तो एक हज़ार नौ सौ छत्तीस पूर्ण वर्ग संख्या है, तो कितना घटाना पड़ा, तिरपन। और उन्नीस सौ छत्तीस का वर्गमूल हो जाएगा, देखिए यहाँ पे जो आया है उसका वर्गमूल है तो चौवालीस। ठीक है, क्योंकि देखिए तिरपन शेष बचा तो तिरपन इसमें घटा दिए तो आ गया एक हज़ार नौ सौ छत्तीस। तो एक हज़ार नौ सौ छत्तीस किसका वर्ग है, यानी एक हज़ार नौ सौ छत्तीस का वर्गमूल है चौवालीस। ठीक है, तो यहाँ पे वर्गमूल भी दिया हुआ है, बस लिख देना है। तो एक हज़ार नौ सौ छत्तीस का वर्गमूल हो गया चौवालीस, यानी इसका उत्तर हो जाएगा। तो उत्तर में हम लिख लेंगे तिरपन, यानी तिरपन घटाना है तो पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगा, और पूर्ण वर्ग संख्या का वर्गमूल होगा चौवालीस। तो इस तरह इसका उत्तर हो जाएगा तिरपन कौमा चौवालीस। ठीक है, तो देखिए दोनों उत्तर यहीं पे आ रहा है, एक उत्तर हो गया तिरपन और एक उत्तर हो गया चौवालीस। देखिए यहीं पे दोनों उत्तर आ रहा है, शेष और यहाँ पे जो आया है। ठीक है, तिरपन घटाना है और जो घट के संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा चौवालीस। तो यही दोनों बस लिख देना है उत्तर में। देखिए जैसे यहाँ पे दो और बीस उत्तर आया था, ठीक है, उत्तर दो बीस, इसी तरह यहाँ पे तिरपन चौवालीस। तो इस तरह प्रश्न दो हल करेंगे।
प्रश्न तीन, तीन हजार दो सौ पचास, तो इसका वर्गमूल निकाल लेते हैं पहले। तो दाईं ओर से दो दो अंक का जोड़ा लगा लेंगे, तो छः छः छत्तीस, पच पचे पच्चीस, पाँच से लगाएंगे, पच पचे पच्चीस, बारह में से पाँच गया सात, पाँच पाँच दस, अब पचा पाँच पचास उतारेंगे ऊपर से, तो सात सौ पचास हो गया। तो यहाँ पे क्या रखेंगे, तो देखिए मान लीजिए तीन रखते हैं तो तीन से ही गुना करना होगा, तो तीन सौ नौ हो गया, तो छोटा है अभी। पाँच रखते हैं तो पच पचे पच्चीस, पाँच गुना एक पाँच, सात रखते हैं तो सात सते उनचास, सात गुना ये देखिए सात रखेंगे तो सात सते उनचास, सात गुना एक सात, सात सौ उनचास हो गया। तो यहाँ पे रखेंगे सात, सात से ही गुना करेंगे तो सात सते उनचास, सात गुना एक सात, घटाएंगे दस में से नौ गया एक, चार में से चार गया शून्य, सात में सात गया शून्य, इसको जोड़ेंगे एक सौ चौदह और यहाँ पे लिख देंगे सात। ठीक है, तो इसका उत्तर हो जाएगा, देखिए एक घटाना है और संतावन होगा, जो घट के आएगा उसका वर्गमूल। तो देखिए तीन हज़ार दो सौ पचास में से कितना घटाना है, एक बचा है यहाँ पे, तो एक घटाना है तो कितना हो जाएगा तीन हज़ार दो सौ उनचास, और तीन हज़ार दो सौ उनचास का वर्गमूल यानी तीन हज़ार दो सौ उनचास का वर्गमूल हो जाएगा कितना हो जाएगा तो संतावन। देखिए इसका वर्गमूल भी दे दिया यहाँ पे, तो एक घटाना है और जो घट के आएगा उसका वर्गमूल होगा संतावन, तो एक और संतावन उत्तर हो जाएगा। तो इसका उत्तर लिख देंगे हम एक कौमा संतावन, यानी एक घटाना है और जो घट के संख्या आएगा उसका वर्गमूल होगा संतावन। तो यही इसका उत्तर हो जाएगा, यही दोनों पूछ भी रहा है। प्रश्न चार, आठ सौ पच्चीस, तो आठ सौ पच्चीस का वर्गमूल निकाल लेते हैं। तो दाईं ओर से दो दो अंक का जोड़ा लगा लेंगे, तो आठ बचा, तो तीन तिहाई नौ, दो दूना चार, दो से लगेगा, आठ में से चार गया चार, यहाँ पे जोड़ देंगे दो दो चार, पच्चीस उतारेंगे तो चार सौ पच्चीस हो गया। अब यहाँ पे कौन सा अंक रखेंगे तो गुना करके देखते हैं। तो मान लीजिए आठ रखे तो आठ अठी चौंसठ, आठ सौ बत्तीस छः अड़तीस, नौ रखते हैं तो नौ नौ इक्यासी, नौ चौक छत्तीस, आठ चौवालीस, ये तो ज़्यादा हो जा रहा है तो आठ रखेंगे, तो आठ रखेंगे, आठ ही से गुना करेंगे, आठ आठ चौंसठ, हाथ में रहा छः, आठ चौक बत्तीस, छः अड़तीस, पाँच में चार गया एक, बारह में से आठ गया चार, तीन में से तीन गया शून्य, आठ आठ सोलह, चार एक पाँच, छप्पन, यहाँ पे जोड़ देंगे, यहाँ पे आठ लिखेंगे। तो इसका उत्तर देखिए आ चुका है, यानी इकतालीस इसमें से घटाना है तो जो वर्गमूल आएगा, ये जो घट कर आएगा, आठ सौ पच्चीस में से इकतालीस घटाएंगे तो जो आएगा उसका वर्गमूल होगा अट्ठाईस। तो देखिए आठ सौ पच्चीस में से इकतालीस घटाएंगे तो कितना आएगा, पाँच में से एक गया चार, बारह में से चार गया आठ, ये हो गया सात, सात सौ चौरासी, पाँच में से एक गया चार, बारह में से चार गया आठ, ये हो गया सात, सात सौ चौरासी, और सात सौ चौरासी का वर्गमूल होगा अट्ठाईस। देखिए ये भी दिया हुआ है यहाँ पे, तो अट्ठाईस लिख देंगे, यानी इसका उत्तर हो गया। तो देखिए हम इसका उत्तर यहाँ पे लिख देते हैं, तो उत्तर हो गया इकतालीस कॉमा इकतालीस कॉमा अट्ठाईस, इकतालीस और अट्ठाईस ये दोनों उत्तर हो जाएगा, यानी इकतालीस घटाना है और जो आएगा उसका वर्गमूल होगा अट्ठाईस। तो देखिए इकतालीस कॉमा अट्ठाईस इसका उत्तर होगा। तो इस तरह प्रश्न चार भी हल कर लेंगे। प्रश्न पाँच, चार हजार, तो चार हजार है तो दो दो अंक का जोड़ा लगा लेंगे दाईं ओर से, तो चालीस हो गया, तो छः छक छत्तीस, छः छक छत्तीस, सत सते उनचास, तो छः बार में लगाएंगे, छः छक छत्तीस, घटाएंगे इसको तो दस में से छः गया चार, यहाँ पे जोड़ेंगे, दो शून्य उतारेंगे। अब यहाँ पे जो अंक रखना है उसी से गुना करना है, तो देखिए दो रखते हैं तो दो दूना चार, दो दूना चार, दो सौ चौवालीस, चार रखते हैं तो चार चौक सोलह, चार दूना आठ एक नौ, चार सौ छियानवे, ये तो ज़्यादा हो जा रहा है, चार सौ है, तीन रखना होगा, तो तीन रखेंगे और तीन से ही गुना करेंगे, तो तीन तिहाई नौ, तीन दूना छः, तीन। अब इसको घटाएंगे, दस में से नौ गया एक, नौ में से छः गया तीन, इसको जोड़ेंगे एक सौ छब्बीस, यहाँ पे तीन लिखेंगे, तो यानी इकतीस घटाना होगा और जो घट के आएगा उसका वर्गमूल होगा तिरसठ। तो चार हज़ार में इकतीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, दस में से एक गया नौ, नौ में से तीन गया छः, ये हो गया नौ, ये हो गया तीन, देखिए दस में से एक गया नौ, ये हो गया नौ, तो नौ में से तीन गया छः, ये हो गया नौ, तो नौ लिख दिए, ये तीन हो जाएगा तो तीन हज़ार नौ सौ उनहत्तर। तो तीन हज़ार नौ सौ उनहत्तर किसका वर्ग है? तो तीन हज़ार नौ सौ उनहत्तर है तिरसठ का वर्ग, यानी तीन हज़ार नौ सौ उनहत्तर का वर्गमूल होगा तिरसठ। तो उत्तर क्या आ गया इसका? उत्तर हो गया इकतीस कॉमा तिरसठ, यानी इकतीस घटाना है जो घट के आएगा, चार हज़ार में इकतीस घटाना है जो घट के आएगा उसका वर्गमूल होगा तिरसठ। तो इस तरह इसको हम हल करेंगे।